जो मेरे पीछे है यह आठाइसल साल प्रणी ओर यहां से पीछे से पुरा जंसकार वेली दिखता है बहुत ब्युटीफल व्यूट कि अब ऑर ईक रोड से उते वे और उपर की तरफ जाएंगे उपर एक और मोनेश्ट्री है पर की तरफ कि तरफ भूड़ पगड़के अब जो टो चलते दिखते और क्या है आगे झाल है तो तो यह हम लोग आंगे कर दो दो कि अपन कहा वो कि मत तो बहुत लुक्ता में अपनगों बॉल भी उपर आगे है और रोगन लीचे देगा है कि वहां पे बुद्ध है कौदम बुद्धा जी की इस ट्रेच्यू है तो तीमा है वहां जाने के पुरा गूम क्या ना पड़ेगा है बहुत ही पुरा आना इसको गुमा भी सुपते हैं तो वह है मोनेश्ट्री तो वह है मोनेश्ट्री चल की जाना पड़ेगा उपर तक हलत खराब है एक बुआ जिए पुरा प्रेच्ट्री एक पीजा पीजाए एक टीए पीजाए तो भीजाए भीजाए झाल में के लिए टाओए पानी ना उप्लाँ यह कुछ और है कि इसको दो कि लागे पिर आपने कि लुग है कि अब ब्लैक टी यहां पर ब्लैक टी पीएंगे हम लो अब बता अपना रिकाय में मुझे दो वीडियो बनाना है एक जो बाइक पे रहों चलते चलते रहों चलते खड़े हो जाओं और पानी लेली चलते चलते हैं और गारी गिर गया तो क्या करेंगा ना तेज नहीं चलाना तो यह है ब्लैक टी अरिया मुपिएंगे अब यहां इस मॉनेस्टे की स्टोरी एविशन की जुबानी सुनी है मुझे भी आपने क्या देखा अंदर यहां के एक प्रीस्ट थे और उनको 1480 में निर्वाना प्रप्थ हुआ था उसकी और उनके जो मॉर्टल रेमेंस यानि उनकी मॉमीफाइड बोडी इस में प्रेयर हॉल में है उसका फूटो लेना लाउड नहीं है बटा आप यहां पर आके देख सकते हैं यहां नाम क्या यह है कार्शा मॉनेस्टे क कार्शा गोंपा ओके यह गोंपा है और उपर काली माता जी का मंदिर है कुछ चड़ की जाना है वह दो लोग हमेशा हारी मान लेते पता नहीं कि हार मान जाते हैं और यहां से देख लो भाई नजारा देख लो नजारा क्या ही नजारा है पुरा जनस्कार वे लिए अंदर तो वीडियोग्राफिया अलाव नहीं किया बट जो अंदर काली माता का मुर्थी वो साल में एक बार यह उपन होता है जुलाई में तब प्रशमुर्टी है अंदरा इस उपे को बंद करके रखते हैं है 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 झाल झाल तो कल हम लोग ने यह होटल में इस्टे लिया हुआ है यहां पर रूम और रेस्टरान दोनों मिल जाएंगे और यहां चीज़ा आपको अविलेबल है अब हम लोग पहले जारे लेंज करने लेंज करके फिर मैं आपको रूम टूर भी कराता हूं यहां का खाना भी अच्छा ह है मुस्ली लोग यहीं खाना खाने आते हैं चिकन बिर्यानी चिकन कड़ाई पनीर कोला पूरी और सब के लिए रोटी लंच टाइम लंच करके मिलते हैं तो समय हो रहा है 4.30 और हम लोगों ने लंच कर लिया यहां पर ही रेस्टरोइड में खाना काफी अच्छा था था ब करना है तो हिम्मत ने बच्ची राइट करने के इसा लग रहा है अब देखते हैं अभी रूम में जाके आराम करते हैं तो मैं मिलता आपको कुछ समय के बाद बड़ा रूम तो नहीं चोटे ही है बड़ फिर भी आपको रूम तुर करा जाता हूं दोजार में क्या मिला है तो एक बैड है में बहुत महिंगा इसे बहुत और एक बात्रूम है और बात्रूम है और गीजर भी दिया है बट लाइट बहुत टाइम से नहीं है सामकवाएगी पांची बजे गुड इवनिंग गाइस सोड़ समय हो रहा है एट पीम और हम लोग जा रहे है भी डिनर करन है क्योंकि यहां पर खाना जली खा लेते जैसे कि आपको मैंने बताया कि आते हम लोग सो गए यहां पर और अच्छी खासी नीन लेके उठे आदा एगंटा हुआ उठके तो आसा टाइम पास करेंगे और कल सुबह उठके यहां से निकलना है वापस कारगिल के लिए कारग सिन अगर में तो हम लोग को वाइक रिटन कर देनी है तो हम लोग के पास 29 तक बाइक है तो जब आम लोग सीन अगर पहुंचेंगे तो वहां से सीन अगर को भी एक्स्प्रोर करेंगे तो आप लोग भी जाके तवा कुछ खा लीजिए फिर मिलते है थोड़ टाइम के बहुत कम खा रहे हैं चलो अभी इसके बाद जाके सोने ही और सुपर उटके फिर निकलने ही काल गिल